Hi friends, before starting the video, please subscribe my channel and press the bell icon. नमस्ते दोस्तों, ऐसे तो paneer की सब्ज़ी बनाने में बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन आज हम कम से कम चीज़ों में ये सब्ज़ी बनाएँगे। मैंने paneer को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है, साथ में एक आलू को भी काट लिया है। अभी हम सारे paneer को दो से तीन मिनट के लिए तेल में भून लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए। paneer को ज़्यादा फ्राई करने से वो रबर की तरह हो जाता है, फिर खाने में वो स्वाद नहीं आता। अभी हम आलू को अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। आलू को पूरा डीप फ्राई करेंगे। ये बहुत ही इजी recipe है, आप कभी भी घर में बना के टेस्ट कर सकते हैं। मसाले में मैंने यहाँ पर बहुत ही कम चीज़ों का इस्तेमाल किया है, जैसे सिर्फ लहसुन, प्याज और टमाटर के पेस्ट। मैंने अभी गरम तेल में दो कुटी हुई लौंग को डाल दिया है और हाफ टेबलस्पून चीनी ऐड किया। साथ ही पेस्ट किए हुए प्याज को डाल के अच्छी तरह से भून लेते हैं। प्याज को ब्राउन होने तक भून लें। उसके बाद यहाँ पर हल्दी और नमक, नमक अपने स्वाद अनुसार दे। इसके बाद वाले स्टेप में हम अभी इसमें जो लहसुन के पेस्ट बने हुए थे इन्हें मिक्स करेंगे। साथ ही टमाटर के पेस्ट को भी ऐड कर लेते हैं। सारे मिश्रण को अच्छी तरह से भून लेते हैं। बस इतने से मसाले से ही बहुत ही टेस्टी डिलीशियस सब्जी बनेगी। हमने यहाँ पे किसी तरह के लाल मिर्च या कश्मीरी मिर्च का पाउडर यूज़ नहीं किया। अगर आप चाहोगे तो आप कर सकते हो। कश्मीरी मिर्च के बिना भी आप डिश का कलर देख सकते हो, बहुत ही लाजवाब कलर आई है। बने हुए मसाले में अभी आलू को ऐड कर दे और अच्छी तरह से फ्राई कर ले। अब इसमें पानी ऐड करें। पानी के एक उबाल आने के बाद फ्राई किए हुए paneer के टुकड़ों को इस पानी में ऐड कर दें और अच्छी तरह से सब्जी को उबाल लें। ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जितना थिक आपको पसंद है आप कर सकते हैं। एट लास्ट कटे हुए धनिया के पत्ते डाल दें। अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।